कक्षा नवम, मैं निशा तिवारी, आज आप लोगों के समक्ष मैं आपके पाठ्य पुस्तक क्षितिज का प्रथम भाग दो बैलों की कथा पर प्रकाश डालने हेतु उपस्थित हुई हूँ। इस पाठ के लेखक का नाम है मुंशी प्रेमचंद। सबसे पहले बच्चों, मैं ये जानना चाह, बताना चाहूँगी कि मुंशी प्रेमचंद हमारे महान साहित्यकारों में से एक हैं। उन्हें न जाने किन किन नामों से नवाजा गया। उनका जन्म सन 1880 में बनारस के लमही गाँव में हुआ था। इनका मूल नाम धनपत राय। इनकी प्रमुख रचनाएँ मानसरोवर, सेवा सदन, प्रेमाश्रम, रंगभूमि, कायाकल्प, निर्मला, गबन, कर्मभूमि, गोदान इत्यादि हैं। इनकी प्रमुख पत्रिका हंस, जागरण, माधुरी इत्यादि हैं। प्रेमचंद ने जिस गाँव और शहर के परिवेश को देखा और जिया, उसकी अभिव्यक्ति उनकी कथा साहित्य में देखने को मिलती है। किसानों और मजदूरों की दयनीय स्थिति, दलितों का शोषण, समाज में स्त्री की दुर्दशा और स्वाधीनता आंदोलन आदि उनकी रचनाओं के मूल विषय हैं। उनकी भाषा सरल, सहज एवं मुहावरेदार है। और यही कारण है कि उन्हें कलम का सिपाही, महान उपन्यास सम्राट, न जाने युग प्रवर्तक, न जाने किन किन नामों से नवाजा गया। मुंशी प्रेमचंद जी ने उस, इस कहानी को उस समय लिखा था जब हमारा देश गुलाम था और हम नित्य निरंतर अपने आज़ादी के लिए संघर्ष कर रहे थे। इस पाठ में उन्होंने बताने का प्रयास किया है दो बैलों के माध्यम से ही कि किस तरह से दोनों अपनी स्वाधीनता के लिए संघर्ष करते हैं और आगे बढ़ते हैं। इस कहानी में कई सामाजिक संदेश निहित हैं जो हम सभी के जीवन से गहरे हद तक जुड़े हैं। सबसे पहले इसमें मित्रता, आत्मीयता, सहयोग, भाईचारा के बहुत सारे उदाहरण भरे पड़े हैं। यह कहानी जानवरों के बीच भावनात्मक यात्रा भावनात्मक यात्रा से तात्पर्य है आपसी भाईचारा, आपसी प्रेम, सहयोग की भावना, ये सारी बातें इस पाठ में आपको देखने को मिलती है।
और स्वतंत्रता प्राप्त करने की दिशा में उनकी यात्रा के आसपास घूमती है। मैंने पूर्व में ही बताया आपको कि यह कहानी जब उन्होंने लिखा, उस समय हमारा देश गुलाम था और उस समय देश में आज़ादी के लिए संघर्ष किए जा रहे थे। तो बैलों के माध्यम से ही उन्होंने हमें आज़ादी के लिए संघर्ष करने की प्रेरणा दी है, बताने का प्रयास किया है कि किस तरह से दोनों मिलकर अपनी आज़ादी के लिए संघर्ष करते हैं और अंत तक उनकी जीत होती है। उसी तरह से हमें भी नित्य निरंतर प्रयास करते रहना है, तब जाकर हमें सफलता मिल सकती है। इस पाठ का उद्देश्य, इस पाठ का उद्देश्य भारतीय को आज़ादी के लिए संघर्ष करते रहने की सीख देना है। सबसे पहले कि अपनी आज़ादी के लिए हार नहीं मानना, हमेशा लड़ते रहना, संघर्ष करना, मनुष्य को विपत्तियों में एक दूसरे का साथ देने की प्रेरणा देना। जिस तरह से इसमें इस पाठ में आगे आप लोग पढ़ेंगे कि दोनों बैल किस तरह से आपस में विपत्ति के समय में एक दूसरे का साथ देते हैं, कभी छोड़कर नहीं जाते, तो उनसे हमें यह सीख लेना है। आज़ादी के लिए अपने हितों का त्याग करने के लिए प्रोत्साहन करना। कभी-कभी क्या होता है, स्थितियाँ ऐसी उत्पन्न होती हैं कि व्यक्ति अपने, अपना स्वार्थ भूल जाता है और लोगों के उपकार में लग जाता है। यह सब कुछ इस पाठ में हमें पढ़ने को मिलेगा, देखने को मिलेगा, जिसको हमारे लेखक प्रेमचंद जी ने बखूबी इसमें इसका वर्णन किया है। इसके इस पाठ में प्रमुख पात्र हैं झूरी, हीरा मोती, गया, छोटी बच्ची, दढ़ियल, झूरी की पत्नी। तो सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगी कि झूरी एक किसान है जिसके दो बैल हैं जिनका नाम है हीरा और मोती, और गया उनके साले का नाम है। छोटी बच्ची जिसका नाम इसमें पाठ में आया वह उस उनके साले गया की छोटी बेटी है। दढ़ियल व्यक्ति एक कसाई है जो बैलों के साथ क्रूर व्यवहार करता है और झूर की पत्नी जिका जिसका जिक्र इस पाठ में किया गया है। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं।
सबसे पहले मैं ये बात बताना चाहूँगी कि अगर कोई सबसे बुद्धू होता है, बेवकूफ़ होता है तो सबसे पहले हम लोग उसे कहते हैं बोलचाल के शब्दों में कि गधा है। लेकिन जानवरों में भी गधा सबसे ज़्यादा बुद्धिहीन समझा जाता है। क्यों? क्योंकि उसकी अत्यधिक सहनशीलता, उसका एक सा भाव रहना, न उसके चेहरे पर किसी प्रकार के विषाद की किरण, न किसी हर्ष उल्लास की रेखा दिखाई देती है। हमेशा एक जैसा। जब हम किसी आदमी को पहले दर्जे का बेवकूफ़ कहना चाहते हैं तो उसे गधा कहते हैं। पहले दर्जे का बेवकूफ़ यानी महामूर्ख। उस पर किसी खास प्रकार की प्रतिक्रिया ना होती हो। एकदम शांत रहता है, बिल्कुल शांत चित्त। तो वैसे लोगों को हम लोग क्या कहते हैं, बेवकूफ़ कहीं का, गधा कहीं का। ऐसा बातचीत में हमारी आती है। तो गधा शब्द ही बेवकूफ़ के लिए कहा जाता है। लेकिन इस पाठ में एक जगह ऐसा ज़िक्र भी किया है कि हमारे संत मुनि, ऋषि महात्मा, उनकी तुलना की गई है कि गधे में सारे गुण उन ऋषियों के से थे, लेकिन फिर भी गधे को गधा ही कहा गया। पाठ की शुरुआत होती है झूरी काछी। उस किसान का नाम था। उसके दोनों बैल थे, हीरा और मोती। दोनों पछाई जाति के थे। देखने में सुंदर, काम में चौकस, दिल में ऊँचे। तात्पर्य कि दोनों पछाई जाति से काफ़ी लंबे चौड़े, हट्टे कट्ठे। जैसे हरियाणा के लोगों को देखा होगा, सुना होगा आप लोगों ने कि हरियाणा जाति के लोग, हरियाणा के राज्य के लोग काफ़ी लंबे चौड़े, उनकी कदकाठी काफ़ी लंबी चौड़ी होती है। तो उनको पछाई जाति कहा जाता है। देखने में काफ़ी सुंदर, बैलों की जातियों में सबसे सुंदर, काम में चौकस। चौकस का तात्पर्य काफ़ी चौकन्ने रहने वाले, एकदम तत्पर। और डिल में ऊँचे, डिल डॉल, लंबे तगड़े। तो दोनों ही बड़े ही अपने मालिक के साथ अच्छा व्यवहार करते थे। एक बार की बात है कि झूरी का एक साला जिसका ज़िक्र मैंने किया, उसका नाम था गया, वह आता है और झूरी से उन बैलों को माँगता है। क्योंकि वह भी एक किसान है और उसके पास उस वक्त बैल नहीं थे तो वह चाहता था कि इन बैलों को ले जाकर वह अपने घर कुछ काम करवाए। तो वह झूरी से इनकी बातचीत करता है। झूरी उन्हें अपने बैलों को गया के साथ भेज देता है। दोनों बैल बेचारे जानवर, उन्हें यह क्या पता कि दोनों क्यों भेजे जा रहे हैं। बस दोनों के मन में एक नाराज़गी है, बहुत बड़ी नाराज़गी कि हमारे मालिक ने हमें बेच दिया। वो यह समझते हैं कि हमारी मालिक हमें बेच दिए। दोनों अनमने अंदर से अपने मालिक के प्रति क्षोभ, अंदर के गुस्सा यह दिखाते हुए दोनों चले जा रहे हैं और दोनों के अंदर में काफ़ी क्रोध है। जब वे गया के घर जाते हैं तो गया उन्हें अपने चरनी पर बाँध देता है और बांधने के पश्चात उनको उनके साथ सौतेलापन व्यवहार करता है। सौतेलापन का मतलब है कि वह अपने बैलों को खाने के लिए खली, भूसा, चोकर सब कुछ देता है और इनके नाद में बिल्कुल सूखा रूखा भूसा डाल देता है। दोनों बैलों को यह सब असहनीय हो जाता है। दोनों देखते हैं। पहले से उनके मन में छुप तो था ही कि हमारे मालिक ने हमें पराए घर भेज दिया, पता नहीं हमारा क्या कसूर था, अगर उनको इतना ही था तो हमसे ज़्यादा काम करवा लेते, लेकिन हमें ना भेजते। लेकिन फिर भी दोनों चुपचाप उसको देखते रहते हैं और ये मन ही मन योजना बनाते हैं कि किस प्रकार यहाँ से हमें भाग निकलना है। और दोनों वहाँ से भाग खड़े होते हैं और दोनों भागते हुए, भागते भागते वापस अपने।